Meri fasal Mera byora, बाजरे की फसल संबंधी संपूर्ण जानकारी शुरू से लेकर लास्ट तक। नमस्कार किसान भाई किसान भाई, मेरा नाम है प्रीतम Pyare और आप देख रहे हैं Pyare with PC YouTube channel. तो चलिए किसान भाई वीडियो को शुरू करते हैं और आपको देते हैं पूरी जानकारी। किसान भाइयों, मेरे पास बहुत सी कमेंट आई हैं जो किसानों के मन में है, वह सवाल किसानों ने पूछा है कि बाजरा संबंधित उन्होंने मेरे पास बहुत से क्वेश्चन पूछे हैं और उन सभी क्वेश्चनों का इस वीडियो के माध्यम से मैं किसान भाइयों को जवाब दूंगा। पहला जो क्वेश्चन है किसान भाइयों वह यह है कि बाजरा अब ऑनलाइन होगा या नहीं। तो किसान भाइयों अब बाजरा ऑनलाइन नहीं होगा। दूसरा जो क्वेश्चन है वो किसान भाइयों ने पूछा है कि क्या हमें और कौन-कौन सी अब फसलें हम ऑनलाइन कर सकते हैं, क्योंकि बाजरा तो ऑनलाइन नहीं हो रहा है, तो आप केवल धान की फसल ही ऑनलाइन कर सकते हैं, इसके अलावा अब कोई फसल ऑनलाइन आप नहीं कर सकते हैं। तीसरा किसान भाइयों का सवाल है कि जब वह फसल ऑनलाइन करते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ आता, आता है कि भरी गई फसल जो फसल पास है उससे मेल नहीं खा रही है। इसका मतलब है किसान भाइयों जो आपकी फसल है वहाँ पर पटवारी ने फसल पहले से वेरीफाई कर रखी है। अगर आप वेरीफाई की हुई फसल से अलग फसल वहाँ पर ऐड करते हैं तो वह फसल ऐड नहीं होगी, क्योंकि वहाँ पर पहले से कोई अलग फसल ऐड कर दी गई है, यानी वहाँ पर पास कर दी गई है। अब किसान भाइयों ने बाजरा तो ऑनलाइन कर रखा है, लेकिन किसान भाइयों का जो चौथा सवाल है वह यह है कि हम कैसे पता करें कि हमारा कितना बाजरा पास हुआ है या कितनी हमारी जो फसल है वो पास हुई है। तो किसान भाइयों यहाँ पर आप आकर इस साइट पर Meri fasal Mera byora पर जो आपकी साइट है उस पर जब आएंगे आपको सर्च बार में केवल लिखना है fasal Haryana. आप fasal Haryana लिखेंगे तो आपको पहले ही पेज पर इस साइट का लिंक मिल जाएगा। जब क्लिक करके आप अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको पंजीकरण प्रिंट Haryana का ऑप्शन मिल जाएगा। इस ऑप्शन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप अपनी डिटेल फिल करके अपने प्रिंट को डाउनलोड कर लीजिए। उसके अंदर आपको मिल जाएगा कि आपकी कौन सी फसल पास हुई है और आपने कौन सी फसल ऐड की है, टोटल कितनी आपकी फसल पास हुई है। वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आपका कितना बाजरा, कितनी ज़मीन आपकी बाजरा की पास हुई है। इसके बाद किसान भाइयों बाजरा की ज़मीन तो पास हो गई है, लेकिन अब बाजरा कितना पास हुआ है तो किसान भाइयों आप जब ईखरीद Haryana की साइट पर आएंगे तो यहाँ पर जब आप खरीफ फसल को सिलेक्ट करके अपनी डिटेल चेक करेंगे तो आपके सामने आपकी जो फसल है वो कितनी पास हुई है बाजरा की वो शो करेगी। यहाँ पर आपको दिखेगा कि आपकी कितनी फसल पास हुई है। आप यहाँ पर इस किसान भाई की देख सकते हैं कि तेरह क्विंटल तेरह किलो जो बाजरा है वो पास किया गया है। आपकी डिस्ट्रिक्ट में आपके कितनी एकड़ पर कितना बाजरा पास हुआ है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं किसान भाइयों, क्योंकि हर डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग बाजरा पास हुआ है। अगला जो किसान भाइयों का सवाल है वह यही है कि हमारी डिस्ट्रिक्ट में कितना बाजरा पास हुआ है। तो किसान भाइयों, हर डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग तरीके से बाजरा पास किया गया है। जितनी जहाँ जहाँ की पैदावार है उस हिसाब से बाजरा की फसल पास की गई है। कहीं आठ कुंटल पास हुआ है, कहीं नौ कुंटल और कहीं दस कुंटल। हर जगह अलग-अलग तरीके से पास किया गया है। वो यहाँ पर आपको मिल जाएगा कि आपका कितना बाजरा टोटल पास हुआ है। उस हिसाब से आप देख सकते हैं कि आपकी कितनी ज़मीन वेरीफाई हुई है और कितना बाजरा पास हुआ है। उसे कैलकुलेट करके आप पता कर सकते हैं कि आपकी एक एकड़ में कितना बाजरा पास हुआ है। अब बाजरा तो पास हो गया है, लेकिन अब किसानों के मन में सवाल है कि हम बाजरा कैसे बेचें। तो किसान भाइयों, गवर्नमेंट बाजरा नहीं खरीदेगी, यानी सरकार बाजरा आपका नहीं खरीदेगी, आपका बिल्कुल भी बाजरा नहीं खरीदा जाएगा। तो अब आप बाजरे को कहाँ बेचें? तो आप प्राइवेट कंपनियों को या आड़तियों के माध्यम से अपना बाजरा बेच सकते हैं। अब किसानों के मन में सवाल है कि हम बाजरा तो नहीं बेचना चाहते, लेकिन हमें पैसे हमें बिना बेचे कैसे मिलेंगे? तो किसान भाइयों, अगर आप अपना बाजरा कहीं नहीं बेचना चाहते हैं या फिर आपके पास चाहे बाजरा है भी नहीं और आपकी जो ज़मीन है वो पास हो गई है, तो आपको इससे कोई मतलब नहीं है, आपको पैसे मिलेंगे। आप चाहे बाजरा बेचें या ना बेचें, इससे कोई भी मतलब नहीं है, आपके पैसे आपके बैंक अकाउंट में ज़रूर आएंगे। आपको फसल बेचनी ही नहीं है, आप बेचना चाहें तो बेच सकते हैं, बिना बेचे ही आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। फिर कई किसान भाइयों की कमेंट आई हैं कि हमें जे फॉर्म में निकलवाना पड़ेगा या गेट पास निकलवाना पड़ेगा। तो आपको कुछ भी नहीं निकलवाना है, आपने अपना bajra online कर रखा है और आपका जितना बाजरा पास हो गया है उसके आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। इसके बाद किसान भाइयों के मन में सवाल आता है कि भाई जो हमारा यह status है वो यहाँ पर अगर किसान भाइयों आपका status verified with same name दिखा रहा है तो आपको आपकी जो चिंता है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, क्योंकि आपकी डिटेल मैच खा गई है। लेकिन किसान भाइयों यहाँ पर कुछ किसान भाइयों की दिक्कत है कि यहाँ पर नो status दिखा रहा है। किसान भाइयों मैं आपको बता दूं कि अगर आपका जो बैंक यहाँ पर जो status है, अकाउंट status, वो नो status दिखा रहा है। इसके, इसका मतलब है कि जो अभी आपकी डिटेल है वो वेरीफाई ही नहीं की गई है। लेकिन किसान भाइयों, अगर आपकी डिटेल आपने चेक कर ली है और वह बिल्कुल सही है और आपका नो status दिखा रहा है तो इस status से आपको कोई मतलब नहीं है, आपके पैसे आएंगे और ये status भी बदल जाएगा। और अगर आपकी डिटेल गलत है तो आपको क्या करना है, आपको इस वाले ऑप्शन पर आना है और यहाँ पर क्लिक करके आपको अपना बैंक अकाउंट अपडेट कर लेना है। अगर अभी अपडेट हो रहा है तो, अगर अपडेट नहीं हो रहा है तो आपकी डिटेल वेरीफाई होने के बाद अगर गलत पाई जाती है तो उस समय आप अपडेट कर सकते हैं, अगर अभी अपडेट नहीं हो रहा है तो। लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अगला वेरीफाइड नहीं हुआ है यानी नोट वेरीफाइड शो कर रहा है तो भी वही सेम प्रोसेस है, आप यहाँ से अपना बैंक अकाउंट अपडेट कर लीजिए। किसान भाइयों, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका बैंक अकाउंट गलत है तो वह ठीक हो जाएगा। अब आपने बैंक अकाउंट अपडेट कर दिया, वहाँ पर status चेंज नहीं हुआ है और आपका बैंक अकाउंट भी अभी गलत ही दिखा रहा है, तो किसान भाइयों आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब आप बैंक अकाउंट अपडेट करते हैं तो वो तुरंत अपडेट नहीं होता है, लगभग अपडेट होने में हफ्ते का समय लग जाता है। आपका लगभग हफ्ता दस दिन लगते हैं और उससे पहले पहले आपका बैंक अकाउंट अपडेट हो जाएगा, लेकिन तुरंत अपडेट नहीं होता है। तो आपको चिंता करने की इससे संबंधित ज़रूरत नहीं है। कहीं आपके मन में सवाल हो कि हमने अपडेट कर दिया, अब फिर क्या कमी रह गई, हमारा अपडेट क्यों नहीं हुआ है, तो आपको घबराना नहीं है। किसान भाइयों, आपको ऑल आप यह समझ लीजिए कि आपके पैसे आएंगे चाहे आपकी डिटेल गलत हो, क्योंकि अगर डिटेल गलत हैं तो वह ठीक होने के बाद पैसे आ जाएंगे, लेकिन आपके पैसे आएंगे ज़रूर। आपको यही नहीं, यह नहीं सोचना है कि कहीं किसी झमेले में फंसकर हमारे पैसे न रुक जाएं, तो आपको इससे संबंधित तो घबराना ही नहीं है। एक दो किसान भाइयों की मेरे पास कमेंट आई हैं कि भाई हमारे में नो रिकॉर्ड फाउंड दिखा रहा है। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं ये गेट पास डिटेल है। अगर आपका जो फसल आपने बेची होती तो आपका गेट पास जनरेट होता और यहाँ पर आपको नो रिकॉर्ड फाउंड नहीं दिखाता, बल्कि आपकी जो गेट पास निकला है उसकी डिटेल आपको यहाँ पर शो होती कि आपने कितना बाजरा बेचा है, कितने आपके पैसे आने वाले हैं, और यहाँ पर आपको आपका जे फॉर्म भी मिल जाता। तो यहाँ पर नो रिकॉर्ड फाउंड इसलिए दिखा रहा है कि आपके आपने अपना बाजरा या आपने अपनी फसल नहीं बेची है, तो इससे संबंधित इसको तो आपको देखना ही नहीं है, यह तो एक अलग ही चीज़ है। और यहाँ पर status kaise check Karen आप कि आपके पैसे आए हैं नहीं, तो आप किसान भाई status नहीं चेक कर सकते कि आपके पैसे आए हैं या नहीं, यहाँ पर कोई भी यहाँ पर कोई प्रोसेस नहीं है।
किसान भाइयों, कुछ किसान भाइयों को का जो बाजरा है वो उन्होंने ऐड किया था, लेकिन वहाँ पर गलती से पटवारी ने कोई और जो फसल है वो वेरीफाई कर दी है या गलती से कोई फसल वेरीफाई हो गई है, तो इससे संबंधित आप अपने पटवारी से मदद ले सकते हैं, वहीं आपकी हेल्प कर पाएंगे। इसके बाद कई किसान भाइयों के मन में सवाल है, क्या केवल 40 कुंटल तक ही पैसे बैंक अकाउंट में भेजे जाएंगे? तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि आप उस प्रकार तो नहीं सोच रहे हैं कि जब बाजरा बिकता था उस समय 40 क्विंटल का टोकन निकलता था, तो वो किसान भाइयों एक दिन के लिए 40 क्विंटल था, अगले दिन या एक दो दिन के बाद आपका फिर से टोकन निकलकर आप अपना अगला बाजरा ले जा सकते थे, यानी अगला 40 क्विंटल बाजरा मंडी में ले जा सकते थे। लेकिन इस अब आपके पैसे आने हैं और गेट पास तो निकलना ही नहीं है, तो आपके पूरे के एक साथ ही आपको पैसे मिल जाएंगे। यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, अगर आपका 100 कुंटल भी है, 120 कुंटल भी है, तो भी आपके पूरे के पैसे आएंगे। और यहाँ पर आपको कुंटल लिखा मिल रहा है और यहाँ पर किलो, तो आपके किलो और कुंटल और किलो दोनों के पैसे आएंगे, यानी कंप्लीट के यहाँ पर पैसे आएंगे। यहाँ पर किलो को नहीं काटा जाएगा, बल्कि आपका एक एक पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। अब आखिरी में बात आती है जो मैंने वीडियो बनाई थी कि इन दो किसान भाइयों के मुझे पता चला है कि पैसे आए हैं, वो हमारे घर के ही हैं, जो मेरे आसपास के ही हैं। तो किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं कि उनके पैसे सच में ही आए हैं, वह कोई फेक वीडियो नहीं थी, क्योंकि मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दिखाए हैं उस वीडियो के अंदर और डिटेल भी चेक करवाई हैं। किसान भाइयों, उनके पैसे आ चुके हैं, लेकिन लगभग एक दो किसान भाइयों का ही ऐसा पता चला है औरों का कि पैसे आए हैं, वरना अभी तक तो किसी का पता नहीं चला है कि पैसे आए हैं नहीं। लेकिन किसान भाइयों, मैं आपको बता दूं, ना तो ये पैसे जिनका पहले registration हुआ था उनके आए हैं, न जिनके कम पैसे आने थे उनके आए हैं, न जिनकी खुद की ज़मीन थी उनके आए हैं। किसान भाइयों, यह जो पैसे हैं रैंडमली भेजे गए हैं, यानी कुछ किसान किसानों की डिटेल उठाकर बीच बीच से और ये पैसे भेजे गए हैं। केवल विभाग ने यह चेक किया है कि जिस प्रकार से वह पैसे भेजेंगे तो उसमें उनको भेजने में जब पैसे कोई दिक्कत तो नहीं आएगी। केवल एक बार चेकिंग के लिए, यानी जो उन्होंने सिस्टम बनाया है पैसे भेजने का, उसे एक बार वेरीफाई करने के लिए पैसे भेजे गए हैं कुछ किसानों के बैंक अकाउंट में। अब किसानों के मन में सवाल है कि हमारे पैसे कब आएंगे। कुछ किसानों को तो भेज दिए गए हैं, लेकिन अब वह पैसे भेजना शुरू कब करेंगे कंप्लीटली, यानी सभी किसानों के पैसे कब आएंगे। तो किसान भाइयों, अब सभी किसानों के पैसे लगभग एक हफ्ते के अंदर अंदर आ जाएंगे, यानी लगभग सोमवार से पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे और लगभग एक हफ्ते के अंदर सभी किसान भाइयों के पैसे आ जाएंगे। उसके लिए जब पैसे आने स्टार्ट होते ही मैं आपको एक स्पेशल वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि अब किसान भाइयों के पैसे आने स्टार्ट हो गए हैं। किसान भाइयों, एक बार मैं और बता दूं कि जब आपके पैसे आएंगे तो हो सकता है कि आपको मैसेज ना आए या आपका नंबर लिंक होगा बैंक अकाउंट से तो भी कई बार मैसेज नहीं आता है, क्योंकि जो दो किसान भाइयों के पैसे आए हैं उनमें से एक का ही मैसेज आया था, एक का मैंने पीएनबी एम पासबुक से उनका पैसा देखा है कि आया है या नहीं, तो कई बार मैसेज नहीं आता है, ये आपको खुद भी पता है। अब लास्ट में आपके दो सवाल मैं रिपीट कर देता हूं कि आपको कहीं बाजरा बेचने की ज़रूरत नहीं है, बाजरा बेचना ज़रूरी नहीं है। आप अगर कहीं बेचना चाहते हैं तो बेच सकते हैं, सरकार बाजरा बिल्कुल भी नहीं खरीदेगी। आप किसी भी आड़ती को अपना बाजरा दे सकते हैं अगर आप खुद देना चाहते हैं तो, वो आपको बेचना ज़रूरी नहीं है पैसे लेने के लिए, बिना बेचे ही आपके पैसे अब आ जाएंगे। केवल आपका बैंक अकाउंट वेरीफाई होना चाहिए और आपका जितना बाजरा पास हुआ है उसी के आपके बैंक अकाउंट में कंप्लीट के पैसे आ जाएंगे। अब पैसे कब आएंगे, तो पैसे आपको लगभग सोमवार से आने स्टार्ट हो जाएंगे। लगभग एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में आपके पैसे डाल दिए जाएंगे। तो धन्यवाद किसान भाइयों। अगर आपका कोई और भी सवाल अगर रह गया हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अगर सवाल ज़्यादा होते हैं तो मैं एक इस वीडियो का सेकंड पार्ट लेकर आऊँगा, जो क्वेश्चन बचे हुए हैं उनके लिए। उस वीडियो में उन क्वेश्चनों को हम आपके उन सवालों का मैं उस वीडियो के माध्यम से जवाब देकर आपको सूचित कर दूंगा, ताकि आपको पता चल सके कि क्या प्रोसेस रहेगी। किसान भाइयों, जो कुछ पैसे आए हैं कुछ किसान भाइयों के, इनसे मुझे कंप्लीट पता चल गया है कि इसकी क्या प्रोसेस है और लगभग मैंने जो प्रोसेस है वो आपको समझा भी दी है कि यही इसकी प्रक्रिया रहने वाली है और सभी के पैसे आएंगे, जितना आपका पास हुआ है उसके कंप्लीट के पैसे आएंगे। अब आपको बाजरा से संबंधित चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी अपडेट आती रहेगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से सूचित करता रहूँगा और जल्द से जल्द अब आपके पैसे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो धन्यवाद किसान भाइयों। जय हिंद, जय भारत, जय Haryana, जय जवान, जय किसान।